चलो बुलावा आया है कोर्ट ने बुलाया है कानून के हाथ लंबे होते हैं तो बड़ी इंपोर्टन्ट केस थी मानिय उचने आले में मानिय चिप जस्टिस साप के फुल बेंच के सामने तो ये बात रिस्पेक्टेड कलर चैनल्स को भी पता थी सल्वान खान जी को भी पता थी और हमने उस तरह से उनको पहले ही बताया भी था तो बड़े अधर रिस्पेक्ट के साथ क्योंकि केस ही उतनी मजबूत और जरूरी थी कि वह अरक्षन पचास टक्के से ज्यादा अरक्षन देश के फंडामेंटल स्ट्रक्चर जो सभीदान का है उसके संदर में केस थी अरक्षन नहीं पचास टके से ज्यादा होना चाहिए करके वह भी बिग बॉस जैसे इंपोर्टन थी और जैश्री जी उस केस को 2014 से लड़ रहे है तो इस महतोपूर्ण केस के वज़े से जो है हम केस के लिए जाने के लिए बिग बॉस ने हमें इजाजत दी थी तो लोग हमेर की बोलना लोगों के लिए तो वो काफी लोग मिसकर आप इतना मिस करहें अभी बॉस से निकल तो देखिए मुझे तो ऐसा है ना किम जो मिशिग बॉलना नहीं चाहता हूं कि मैं ये यह कहना चाहता हूं मेरे जो लग चीज़िगर जो मुझे सुनते हैं चाहते हैं उ चीजे ठीक टाक से होने पर फिर से मैं बिक बॉस में जाऊंगा क्यूंकि उसी तरह से बात हुए है तो ज्ञादा स्टेस होने की मेरे भाईयों सातियों लगते जिगर जो भी है थोड़ा दूर का रिष्टा होता है तो मैं सारे सारे ही देश में के विदेश में के मेरा हमारी साथ मेरा जो साती है जो हमारा जो रिष्टा है वो ज्यादा फुटपाती भाई बहनों से होता है टेक्सी ड्राइवर रिक्षे वाले ड्यारी मजूर हमारे अपने लगते हैं ज्यादा सभी अपने हैं लेकिन हमें हमें बहुत अच्छे लगते हैं तो कश्ट करने रियालिटी जीवन की सच्चाही डंके की चोट पर बताने के लिए आएंगे सब्सक्रांजीन तो आप एकडम शानते हैं लेकिन दूसरे दिन से नुगे और ph कलाकार है और वह कलाकार स्ट्रगलिंग कलाकार हम उन कलाकारों के सामने भी और सलमान के सामने भी कहते हैं वह हमको कैसे लगते हैं उबले चने फ्यूचर हीरो तो हम अभी तक किसी को भी अपना प्रतिदंदी मानते नहीं है क्योंकि हम जानते हैं कि कलाकार किरदार के साथ आता है स्क्रिप्ट की सोच के साथ आता है इसलिए जमीन आस्मान का फर्क है इसलिए तो यह पब्लीक है सब जानती है और इसलिए हमें आप की तरफ से सोशल मीडिया हेंडल्स की तरफ से फोन के जरीए मैसेज के जरीए यह पता चला है कि लोगों ने हमें अपने दिल में जगा बनाई है और दिमाग में एक नमबर दिया जब आप घर में थे आप फिंदि जाने हैं ति ओबार ब्रीदिंग फीर से जिंद selber के अंदर का अधिकतर जो जीवन की वुनाई जीवन को कुवड़ा करने का जो पूरा श्रीव जैश्री जी को जाता है मेरे सोच कुब बढ़ावा देने से लेकर तो मेरे लिविंग स्टाइल तक मेरी कोर्ट के अंदर मैं किस तरह से अपनी बात रखू वहां तक तो उस वजे से तो मैं जैश्री जी को जिस बार पहली बार साली को पटाने के लिए कौन सा सेंटर हुआ करता था हमारे जमाने में वह स्टीडी बूत में पढ़ते समय इनको पहले देखा था और वहीं से हमारे पास वह गाड़ी थी यामा एक संड्रेड पीछा करते हुए इनके गए थे क्योंकि ने हमने डंके की चोट पर तही किया था कि इस तो उस वजए से इनका तो जीवन में जितना मुल्य मॉल हम करी नहीं सकते हैं और रही सवरभ की बात सवरभ एक बहुत ही यहने कैसे वह कला जीव कला जगत से आते हैं तो जब यह 12 सीजन में बारावर ना 12 सीजन में थे जभी हमसे इनकी पहचान हुई थी इनोंने तस्व कुछ बाते जानी थी तो वह भी हमें जीवन में बड़ा अनंद दिये गई थी और कला के बारे में कला जगत के बारे में इंसे हमने काफी सारी बाते समझे जानी है किस प्रकार की तैयारिया करके मीजे थे सर को है तैयारिया क्या करानी उनको यह तो रोजी तैयार रहते हैं कोर्ट में इतने वड़ शुठी super लड़ते हैं और उनके लिए क्रुंआ कराईं तो वह बताना जरूरी था कि एक इंसान इमोशनली रिष्टा बनाता है और बाहर तू कौन और मैं कौन तो वह सब तो थोड़ी से देना चाहिए क्योंकि हम फैमिली जैसे हैं और एक फैमिली मेंबर की तरह हैं मुझे छोटा भाई जैसे मानते हैं तो मुझे यह चीज अच् कामाल करंगे जो पूसदीने को बना तो वो चीज चिजों की बात हुई थी बाई तो आप गोपने मरे आगेंस्ट और और हमें दबाने की कोई कोशिश कोई करने वाला माई का लाल पैदाने हुआ हम दाउद इब्राइम जैसे आतंकी को अपने बूट के नीचे दबाने के लिए कुचलने के लिए तयार है तो हमें तो कोई हमसे कोई वह पंगा लेगा नहीं क्योंकि हम जो भी बोलता है डंके की छोट पर बोलते हैं तो हम 55 से इसे हैं तो इसलिए हमसे दो कोई बुल जानी लेकिन हम यह कहना चाहते हैं कि जो कला जगत जिसे हम बॉलीवूड कहते हैं बॉलीवूड ने पवित्रता रखनी चाहिए अंड सलमान जी अच्छे है गोविंदा जी अच्छे है कंगना जी अच्छी है सब सारे कलाकार अच्छे है लेकिन है ना किसी चोटी मोटी चीज के लिए गलत हातों में न लग जाए यह ध्यान रखना ज़रूरी क्योंकि हम हमें लोग जो बताते हैं चोटी चोटी बाते दुनि तो जब हमने कुछ समझने की कोशिश की तो हम यह समझ समझ चुके है कि कही ना कई वहाँ पर बाहरी ताक्ते भी काम करते हैं इसे तीन जन जिनका आपको सबसे जादा अच्छा लगा सत्रा खिलाडी समान खेल रहे हैं वो खत्रा हमें समझते हैं क्योंकि कि जनता ने हम पर मन पे लिया है हम बात खुली रखते हैं उपन माइंड है तो सत्रा लोगों को किरदार से बाहर आना पड़ेगा तभी हम बता पाएंगे अभी तो फिलाल के लिए यह कहूंगा कि सत्रा एक लाइन में आप अपने फैंस को क्या मेंसेज देना चाहेंगा मेरे चाहने वालो हम जरूर अपनी बाकी चीज़ें खतम करके फिर से आपके खुशी के लिए आपके सोच विचार हमारी खुलेपन की बाते रियालिटी शो में रखने के लिए जरूर हम जल्दी बिग बॉस कलर्स में चाहेंगे डंके की चोट पे आपको हम वहां दिखें जरूर आपकेता वे जищ piss हमारी अपनी बाते हुशीच से बाते हमारी खंपकेंवे हमारी के खुशी के लिए को दूरा हमारी में यłнее खूरी